कि तुम उस सफेज शेर को जान से मारना चाहते हो लेकिन तुम ये अकेले नहीं कर पाओगे अगर हम दोनों मिलकर ये काम करेंगे तो शायद हम उसे मार सकते हैं तब भालू सफेज शेर के पास जाता है और कहता है सुनो महराज आज शाम मैंने अपने बच्पन के दोस्त रगु शेर को दावत पर बुला रखा है अगर आप भी आते हैं तो मुझे बहुत खुशी होगी ठीक है भालू अगर तुम कहते हो तो मैं जरूर दावत पर आऊंगा कब शाम होने पर सफीज शेर भालू के घर महुचता है भालू ने ताजा ताजा मास तयार के रखा था आओ महराज आओ आपको देखकर बहुत खुशी हुई मैंने सुना है रगु कि तुम भालू के बच्पन के दोस्त हो जी महराज हम दोनों बच्पन के दोस्ते आज मुझे बालू ने दावत पर बुलाया तुम्हें चला आया चलो महराज